नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल पर। आज मैं आपको डार्क सर्कल्स की समस्या से राहत पाने के लिए कुछ घरेलू नुस्खों के बारे में बताने वाली हूँ। दोस्तों, डार्क सर्कल्स यानी कि आंखों के नीचे काले घेरे जो होते हैं वो कई वजह से हो सकते हैं, जैसे कि शरीर में पोषक तत्वों की कमी होना, नींद ना आना, मानसिक तनाव या फिर बहुत ज़्यादा देर तक कंप्यूटर पर काम करने के कारण भी यह हो जाते हैं। इन डार्क सर्कल्स की वजह से आपकी सुंदरता तो कम होती ही है, साथ ही व्यक्ति जो होता है वो बहुत थका हुआ और उम्र दराज भी नज़र आता है। लेकिन दोस्तों, आज मैं आपके लिए कुछ ऐसे प्रभावशाली घरेलू नुस्खे लाई हूँ जिन्हें अपनाकर आप डार्क सर्कल्स को बहुत ही जल्दी ख़त्म कर सकते हैं। इन्हें जानने से पहले सबसे पहले तो एक निवेदन उन लोगों से करना चाहूँगी जो आज पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं। कृपया सब्सक्राइब का बटन दबाकर हमारी सदस्यता को ज़रूर ले लें ताकि आप हमसे जुड़े रहें, हमारे द्वारा दी गई जानकारी को रोज़ देख पाएँ और उनसे फ़ायदा भी उठा सकें। दोस्तों, डार्क सर्कल्स को दूर करने के लिए जो टमाटर होता है वो बहुत ही ज़्यादा लाभकारी माना जाता है। टमाटर में लाइकोपिन और फाइटोकेमिकल्स होते हैं जो कि त्वचा के लिए बेहद ही लाभकारी होते हैं। साथ ही दोस्तों, लाइकोपिन जो होता है वो त्वचा को ख़राब होने से भी बचाता है। इसे इस्तेमाल करने के लिए सबसे पहले तो एक चम्मच टमाटर के जूस को एक चम्मच आलू के जूस के साथ अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए और फिर उसे प्रभावित क्षेत्र पर लगाइए। अब इस मिश्रण को 10 मिनट के लिए ऐसे ही लगा हुआ रहने दीजिए और फिर उसे ठंडे पानी से वॉश कर लीजिए। इस प्रक्रिया को दो से तीन हफ्ते तक पूरे दिन में दो बार ज़रूर दोहराइए, इससे आपको फ़ायदा होगा। दोस्तों, अगर आपकी संवेदनशील त्वचा है तो आप इस मिश्रण में एक चम्मच गुलाब जल ज़रूर मिला लीजिएगा और फिर इसका उपयोग कीजिएगा। इसके अलावा दोस्तों, जो बेकिंग सोडा होता है वो भी इसके लिए बहुत ही यूज़फुल माना जाता है। इसे इस्तेमाल करने के लिए सबसे पहले तो एक कप गुनगुने पानी में एक चम्मच बेकिंग सोडे को मिला लीजिए। अच्छे से मिश्रण को मिलाने के बाद अब इस मिश्रण में रुई डालें और फिर इसे काले घेरों पर लगाइए। दोस्तों, लगाने के बाद 10 से 15 मिनट तक रुई को ऐसे ही लगा हुआ रहने दीजिए। अच्छे परिणाम पाने के लिए इस प्रक्रिया को पूरे दिन में एक बार दोहराइए। बेकिंग सोडा जो होता है उसमें त्वचा को निखारने के गुण मौजूद होते हैं, साथ ही इसके सूजन रोधी गुण जो होते हैं वो आंखों के नीचे का रक्त परिसंचरण सुधारने में भी मददगार होते हैं। तो दोस्तों, आपको हमारे द्वारा दी गई यह जानकारी कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और आपको आज की जानकारी अच्छी लगी हो तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। अपना कीमती समय देने के लिए आप सभी को बहुत-बहुत धन्यवाद।